तो दोस्तों चलिए आप सभी का एक बार फिर हम स्वागत करते हैं अब नंदर करते हैं आपके अपने योट्योब चैनल आरेन इस्टूट अलहाबाद में दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं लगातार डेलर एडमिसन दोहज़र चोबिस के संदरोब में एक सबसे बिक है अपने टोटल नंबर यानि CGP और SGP यानि New Education Policy के तहक उन्होंने ग्रेडिंग सिस्टम को तो लांच किया ठीक है लेकिन ग्रेडिंग सिस्टम आया बच्चों को यह नहीं पता चल रहा था कि भया हमारा एक्जाम एक्जाम भी समाप्त हो गया सब कुछ प्रोसेस समाप्त हो गया ठीक है लेकिन उनको अभी तक यह नहीं पता है कि हम टोटल कितने नंबर पाई हुए हैं हाला कि उन्हें अपना पर्जेंटेस पता है डिवीजन पता है सब कुछ पता है लेकिन भाई कभी-कभी जरूरत हमें आपको पढ़ती है कि हम कितने नंबर में कितने नंबर पाई हुए है ठीक है ये अधिकतर लोग पूश लेते हैं तो ये सबसे प्रमुक मुद्दा बन चुका है खास कर अगर आप DLA में admission लेने जा रहे हैं या नहीं भी ले रहे हैं तब भी आपको ये जानना आवस्यक होता है कि हम कितना नंबर पाई हुए है ठीक है तो उसी चीज को लेकर DLA admission के संदरोब में हम लोगों ने महिम चलाया और finally आज इस महिम में हम लोग कामयाब भी वो रहे हैं धेरे-धेरे हाला कि आपके आवेदन की अंतिमतिती भी देरे-धेरे आ रहे हैं ठीक है लेकिन अब हम लोगों के अनुसार से तो युनिविस्टी काम करेंगे नहीं उनको जब समय मिलेगा ठीक है तभी जाके काम होगा लेकिन एक चीज आप बिसेश तोर पर ध्यान रखिएगा आज य अगर आपका CGPA है और SGPA यानि सभी का अधिकतर अगर देखा जाए तो ग्रेडिंग सिस्टम यह है तो देख सकते हैं लिखा जा रहा है आ गया प्राप्तांग पूर्डांग ठीक है अब जहीं सी बात ही इस वीडियो को देखने के बाद आप जरूर सोचें कि भाया अब हम पारा कितना जो है प्रोडांग होगा कैसी होगा ध्यान देजिएगा हम किसी एक युनिश्टी का नहीं बताने वाले हैं अभी जितने इमेज हमने रखा है दोस्त मैं आप से कहना चाहूंगा आप वीडियो के लाश तक बने रहिएगा इसमें हमने करीब 16-17 इमेज रखे ह ठीक है अब किसके कौन-कौन से युनिश्टी है आपका रिजल्ट अगर होगा तो आप मुझे थोड़ा सा कॉमेंट करके बताईएगा हलाकि मैंने किसी का नाम ब्लर नहीं किया है ठीक है उससे आपको कोई दिक्कत भी नहीं होगा परिसान मत होईएगा ठीक है अगर आप अपने फॉर्म में तो हम जब CGP यानि 9.5 से जब हम मल्टिपल कर रहे है तो वो हमारा दोनों इक्वल नहीं आ रहा ठीक है जैसे हम मानते हैं आपने 700 नंबर डाल कर फिलप किया टोटल आपका कितना है 1000 मत एक समझाने का आकड़ा हम आपको बता रहे हैं और आपका CGP दिय जो भी हो ठीक है 6.8 दिया हुआ है तो आपका ये कहना होता है ठीक है कि जो इसका परसेंटेज है और इसका परसेंटेज है दोनों हमारा एक्वल होना चाहिए लेकिन ये हो नहीं रहा है ठीक है तो क्या अगर एक्वल नहीं हो रहा है दोनों समान नहीं हो रहे है तो क्या यह सीज़े गलत हैं कि सही हैं, आगे देखिएगा, कहा जा रहा है, अब इस वीडियो को देखने के बाद, आप चरूर मैसेश करेंगे, भया हमने तो form को अपना fill up कर दिया है, ठीक, अब हमारा क्या होगा, क्या हम संसोधन कर पाएंगे, या नहीं कर पाएंगे, देखिए, क पूरा proof ही हम आपको दिखाएंगे, आप वीडियो के लाष्ट तक बने रहेगा, चलिए, हम एक एक चीज़ों को आपको दिखाने का प्रयास करते हैं, देखिएगा, सबसे पहले इधर, आपके बीच में, क्या आपको सारी चीज़े नजर आ रही है, या नहीं आ रही है, तो इस्क्रीन साट की वज़न से चीज़े पनफर्म नहीं हो पा रहे हैं, ठीक है, यह बिलकुल बलर है, हम आगे आपको लेकर चलते हैं, आप परिसान मत होएगा, ठीक है, थोड़ा सा देख लिजएगा, यह जो है, डॉक्टर राम मनोहन लोहिया, अवद यूनिस्टी का है, देख सकते हैं, अब ध्यान देजिएगा, अगर हम इसके संदरोब में आप से कहें, तो देखिएगा, यहां सब कुछ आपका दिया गया है, रोल नमबर है, यूवाइन नमबर है, इन्रॉल्मेंट है, ठीक है, अगर आप हमसे कह रहे थे कि हमारे भी मार्क सीट नहीं आई है, तो क्या हम मार्क सीट नमबर में क्या डाले, आप यार, इन्रॉल्मेंट नमबर में डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, आपके मार्क सीट में वो डाटा होना चाहिए, जो आप फिलप कर रहे है, आपके मार्क सीट में अगर वो डाटा है, तो कोई दिक obtained mark दिया हुआ है mile maximum mark जोड़ लिजये 1-2-3-4-5 6-7-8 मुझे बताइए एक subject में इनका जो भी semester रहा होगा ठीक है इनका जो भी semester रहा होगा भया इनके total 8 subject बंद है ठीक है और इनका बेस्सी है अच्छा इसमें तो दिया ही नहीं है तो अब आठो समेस्टर को देखिए, नीचे यहां दिया गहा है समेस्टर ठीक है, पहले में सिक्स समेस्टर में देख सकते हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, ठीक है, देखिएगा, अच्छा, इसे हम थोड़ा सा हटाते हैं, यह हमें भी थोड़ा ठीक से दिखने रहा, अभी अवद इन्विस्टिक और भी आये हैं, देखिएगा, यह भी अवद इन्विस्टिक आही आ रहा भी, अब आपका क्लियर हो जाएगा, ठीक है, बट यहां देखिएगा, यह आपका बीए है, ठीक है, बीए वाले भी समझ दिचे कोई दिक्कत नहीं, दोनों आपके लिए कंपल्सरी है, ठीक बया चलिए, देखिएगा, आपको वही चीज़े काउन करना है, थोड़ा सा हम यार सही करने का प्रयास कर रहे हैं, बट आपको वो क्लियर देख नहीं रहा है, ठीक है, बैरहाल मैं आपको टोटल समझा भी दे रहा हूँ, अच्छ भी नहीं समझ में आ रहा है, तो आपको कहें परिसान हो, देख सकते हैं, टोटल मैक्सिमम मार्क दिया गया है, ठीक है, पांसो, पांसो, छेसो, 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 ठीक है, और यहां टोटल आपके अप्टेंड मार्क दिये गया है, अब मुझे आप बताओ, की ठेक है और SGPA की तो आप मुझे बताइए अगर यहां आपके टोटल मार्क और अप्टेंड मार्क दिये गए हैं तो CGPA भार वजाए हमारा ठेक है CGPA से हमें नहीं मतलब है ठीक है तो आप लोग इसी इसको ध्यान देजिए यह CGPA वाला केल्कुलेट आप कर रहे हैं दोनों एकपल ने आ यार एकपल की परिशान मत हुए है कोई मतलब नहीं है आपका अगर क्लियर है तो आप क्लियर फॉर्म को अपलाई करिए ठीक भया चली यह हो गया आगे यहां देखिए अब यह बीर बहादूर सिंग पुर्वांचल विस्विद्याले का आ रहा है इनके रिजल्ट जो है अपडेट हो गये है ठीक है इनके रिजल्ट भया अपडेट हो गये है अगर आप बीर महादुर सिंग पुर्वांचल बिज्विद्याले से विलाओं कर रहे हैं तो क्रिपय आप ध्यान देजिएगा देखिएगा यहां total mark दिया गया है total mark के सामने जो obtained mark आपके दिया गया है दिया है या नहीं दिया है आपको देख रहा होगा अभे मैं आपको दूसरी मार्क सीट वीर महादुर सिंग पुरवांचल का दिखा रहा हूँ जहां पर जो result आज अपडेट हुआ है उनके total mark प्लस आपके कितने mark में हमने परिक्षा कराई है आपने कितना number पाया है और कितने mark में हमने परिक्षा कराई वो सब को शिन्होंने clear कर दिया है आप परिसान मत होएगा बट अगर आप नहीं check कर पारे रिजल्ट आप अपना फिर से check करिएगा ठीक है इसी line को आप पूरा जोड़ लीजिए ठीक अभी जो मैंने mark सीट देखा उसमें जो है समभूता 42 आपका दे रहा था कितना दे रहा था एक शेकंड मैं आपको बता रहा हूँ ठीक हाँ 42 आपका दे रहा था ठीक है तो हलाकि अभी यह चीज clear नहीं हो पाई है कि BA का अलग है या BAC का अलग है आप थोड़ा से इस चीश को ध्यान देजिए अगर आपका result नहीं आया होगा तो result आप फिर से एक बार चेक कर लिजिए ठीक वहाँ पर total mark आपके दिये गए है ठीक बया और यहाँ अभी उसे भी आप देख लिजिएगा देखेगा अब देन दयाल का देख लिजिए अगर आप देन दयाल से विलाओं कर रहे हैं ठीक है तो आप मेरे पास live में comment करते हैं कि BA हमारा total mark कितना बनेगा मैं चमाच आ मार्क दिये गए है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ठीक है अब देख सकते हैं माइनर और और करकुलर करके दो सब्जेक्ट आपके हैं आप यह भी पूछते हैं यह आपका total जुड़ेगा ठीक है यह आपका total जुड़ेगा ध्यान देजिएगा छे समेस्टर म बन रहा है किसी का 6000 बन रहा है ठीक है स्वरी यहाँ देख सकते हैं एक 2 3 4 5 6 7 8 9 एक मिनट से आपके च्छ समिश्टर 6000 के बनेंगे, ठीक है, यह किसका है? यह दिन द्याल वालों का है, ठीक है? देखें, अब चोधरी चरण सिंग का है, अब देखेंगा, यहां चोधरी चरण सिंग के जितने भी छात्र है, सब लोग यार ध्यान दीजिए, ठीक है, आप हमसे लगातार पूछते हैं, हमारे पास तमाम युनिश्टी के मैसेज आई हुए हैं, ठीक है, अब यहाँ देख लिजिएगा, इनके पास भी maximum mark दिया गया है या नहीं दिया है, एक, दो, तीन, चार, पान, छे, ठीक है, maximum mark इनका भी दिया गया है, देखेगा, यहाँ आपके 75 नमबर में आपके थियोरी होगी, और 25 नमबर में आपका प्रेक्टिकल होगा, यानि टोटल आपके 100 नमबर में आपकी परिच्छाएं करही जारे, मैं आपको 100 नमबर बताया था कि नहीं बताया था, आपके हैं कि बताया थे, ठीक है, तो मैं आपके हर एक डाउर्स को क्लियर कर रहा हूँ, तो क्या मेरा यह ओदेश से नहीं बनता है, कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें, यह मैं नहीं कह सकता हूँ, ठीक है, आप मुझे बतायेगा, अब देख सकते हैं, एक, दो, तेन, चार, पांच है, अब जो देख सकते हैं, छे समस्टर होगा, तो छचचोंक 3600 इनका भी पोडांग होगा, या नहीं होगा, ठीक है, अब अगर आपके सब्जेक्ट में कुछ परिवर्तन होगा, किसी में पांच सब्जेक्ट होगा, तो उनक आपको एक के जोड़ना है, नो, दोनों जोड़िएगा, ठीक है, अब यहाँ देख सकते हैं, इन्होंने टोटल में, चली ठीक, आप यह मत जोड़िए, ठीक है, एक्सरनल है, और यह इंटरनल, यहाँ देख सकते हैं, टोटल आप कितना पाए हैं, है का 72, 76, 73, 72, और आपन 5 से multiple करा रहे हैं, या तो 10 से करा रहे हैं, ठीक, आप इनको छोड़िए, कोई फायता नहीं है, ठीक है, percentage अपने आपको दुठाएगा, मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है, अगर CGPA और SGPA को आप count कर रहे हैं, percentage से, और आप जैसे यह total number आपको मिल गया है, ठीक है, तो total number मि परिसान मत होए, चलिए, देखिएगा, अब देखिएगा, यहाँ बीर बहादुर सिंग पुर्वांचल विस्विद्याल है, यह भी है, ठीक है, एक सेकंड में थोड़ा सा समय लेना चाहूँगा, मैं आपको और भी डावर्स में क्लियर कर दूँ, ठीक है, रुकिएगा, चलिए, बहराल यहाँ तो यह चीज़े नहीं दिया है, ठीक है, यह बीए का है, यह नाम सब का दिया गया है, ठीक है, बट यहाँ नहीं दिया, अच्छा यह बीएसी का है, हाँ, सबसे उपर दिया गया है, देखिएगा, यह बीएसी का है, ठीक है, थोड़ा सा हम बीए का calculate करना चाहेंगे देख सकते हैं BSC का आ जो है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 इनने में तो 8 हैं लेकिन आगे हमारे पास 1 second हम आपका समय लेना चाहेंगे ठीक है रुख जाईएगा यह देखे B A का है ठीक है BSC में अभी मैंने 800 आपको एक समेश्टर बतायां और यहां देखे लेगा 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 800 इनका भी है तो मेरे हिसाब से आपके प्रते एक समेश्टर का 800 बन रहा होगा चाहे B A होगा चाहे BSC होगा आप ध्यान दीजिएगा और आप बड़ी गलती आई होई है तो मुझे नहीं पता है तो मुझे नहीं पता है यह जिनका भी होगा आप थोड़ा समझे बता दीजिएगा BSC first semester है ठीक है चलिए यहाँ इन्होंने कुछ clear नहीं किया है यह कौन से अविश्टिका है मुझे नहीं पता ठीक भी है चलिएगा अभी और भी आगे देखे देखे वीर बहादूर सिंग पुरवांचल का यह भी है ठीक है वीर बहादूर सिंग पुरवांचल का जो भी होगा आपका result update हुआ है आप देख लिजेगा ठीक है सुरुतितिवारी यह भी सुरुतितिवारी अच्छे यह भी बहादूर सिंग पुरवांचल का ही है मेरे हिसाब से ठीक है बड़ कोई बात नहीं देखिएगा यहां भी चीजें क्लियर है या नहीं क्लियर है देखिएगा एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ आठ सब्जेक्ट हुए या नहीं हुए आप कहेंगे बिल्कुल हुए तिक आप अपने हिसाब से एड कर लेजिए ठीक बहाद चलिएगा वीर बहादुर सिख पुर्वन चलिए भी यह यह भी देखिए वीर बहादुर सिख अधिक तर मेरे पास आपका ही आ गया है क्या देखिएगा यह दिन देल का है दिन देल वालों का हमने क्लियर कर दिया ठीक है हाँ देख सकते हैं ये भी वही है दिन दयाल का हो गया ये भी दिन दयाल का है ये भी दिन दयाल का है ये आप लोगों ने सब मेरे पास यही भीज दिया क्या लग रहा है देखिएगा ये च्छत्रपति साहुजी महराज का है ये जिनका वह होगा भया इसमें कुछ क्लियर न प्रश्टी के हैं इनके लिए बड़ी समस्या है चीक भया चलेगा अब यह मैं आपको वह मारक सीट भी दिखा रहा हूं आप परेसान मत रहे हैं देखेगा यह आपके देखेए आज मेरे पास यह किसी ने रिजल्ट भेजा है यह जिनका भी होगा मुझे तो नहीं पता देख सकते हैं सब कुछ आपका दिया गया है मैं आपको बतारा चाहूंगा देख सकते हैं 8 जो है SGP इनका आ रहा है 8.00 करके और CGP इनका रहा है 7.733 करके और इनके जो grand total यानि total कितने नमबर आ रहे हैं 3170 नमबर आ रहे हैं और कितने में आ रहे हैं 42 में आ रहे हैं, ठीक है, कितने में आ रहे हैं, 42 में आ रहे हैं, अब धिहान दीजिएगा, अगर हम कहें, तो आपको यहां calculate किस से करना है, देख सकते हैं, 9.5 से करना है, ठीक है, 9.5 से अगर हम calculate करते हैं, 8 में, ठीक है, तो हमारा कितना आ रहा है, आप calculate करके देख लिजिए यहां जीरो रह एक नवा बहात्तर बहात्र चार्च 76 ठीक है अपका शिएत्तर आएगा तो यह से दिर्स पॉइनल तो अवह सब्सक्राइब एक पोरिश्य फिर्स परसेंट आ रहा है ठीक है मैं आपको बता रहा हो समझेगा अब यह तो सेवन पॉइंट सेवन पॉइंट सेवन थिरी करना सेवन थिरी हम ले रहे हैं और इसको भी हम 9.5 से मल्टिपल कर रहे हैं तो अधिक तब हम दो डिजिट लेते हैं इसका जो आएगा 73 पॉइंट 73 पॉइंट 43 आएगा ठीक है अब मुझे बताइए क्या ये दोनों इक्वल आये हैं नहीं आया है अब चलिए ये तो आपका हो गया अब हम बात करते हैं नीचे 71 और 70 का भागे हम 42 करेंगे ठीक है अब इसको जब आप कैलकुलेट करेंगे तो इसको कैलकुलेट करने के बाद हमारा टोटल आ रहा है 75 पॉइंट 75 पॉइंट जो है कितना रहा है 4 से बना रहा है 4 से बना रहा है ठीक है तो मुझे आप बताइए क्या एक तो आपका पहला है ये तो आपका दूसरा है ये तो आपका तीसरा है क्या तीनों में से कोई सेम आया है या नहीं आया है नहीं आ बचा है ठीक है इसलिए समय को मद्दे नजर देखते हुए आप अपने फॉर्म को दोस्त फिलब कर दीजी अनिथा किस्थिती में मामला आपका गड़बर हो जाएगा ठीक है बाकि कुछ और डाउट्स आपके बचने एक सिकंड थोड़ा समय लेना चाहेंगे चलिए देखिए अब हम बात करेंगे ये आप सीजीपी और एसजीपी के बारे में हम उम्मेद करते हैं कि आप बहतर तरीके से समझ गये होंगे अब जो लोग फॉर्म को डाल दिये हैं उनके मन में ये डाउट्स चल रहा होगा हम लोग क्या करें देखिए अगर आपने फॉर्म को अपलाई कर दिया है तो आपको कुछ करने की जरूरत नहीं अब छोड़ दीजिए जो होगा वो देखा जाएगा ठीक है अब हम आपको आपके पास दो तीन चार दिन का समय बचा हुआ है अगर आप कर पा रहे हैं तो कर दीजिए ठीक है चली अब यहाँ परसंटेज निकालना आप जाने के परसंटेज आप निकालेंगे 9.5 से मल्टिपल करके और कुछ इन्वेस्टिक टेंसे भी करा रहे हैं आगे अगर हम तो जो फॉर्म रिजिप्ट का जहां तक सवाल आप लगातार जो हमसे पूछ रहे हैं बया क्या हम लोगों का फॉर्म रिजिप्ट तो नहीं होगा मैं आपको बताना चाहूंगा यार फॉर्म किसी का रिजिप्ट नहीं होगा ठीक है क्यों नहीं रिजिप्ट होगा क्यों मंच पर ये चीजें साजा नहीं किये जा सकते ठीक है तो आसा करते हैं आज का यह वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा बाकि अगर आपका कुछ कंफूजन से कुछ डाउट्स है तो मैं लगबग आठ बचे आपके बीच में लाइब उपस्थी तरोंगा आप लाइब में जुड़कर अपने डाउट्स को आप क्लियर कर सकते हैं ठीक है तो चलिए आसा करते हैं आज का यह वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा प्लीज वीडियो को लाइक किजिए का सेर किजिएगा और चैनल पर पहले बार विजिट किये हैं तो चैनल को सब्सक्राइब रिल कीजिए का वीडियो आप करते थैंक्स धन्यवाद